हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कैसे बनाते है पिज़ा घर में इसके रेसिपी घर में आप पिज़ा बना सकते है पैन पे या फिर तवा पे आपको आपके घर में अगर ओवन नहीं है तो आप घर में ही ये पैन पे पिज़ा बना सकते है उससे पहले मैं आपको बता दू, अगर आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो नहीं की समय है, जिसका नाम है leurs new recipe की चन्द और bell icon पर क्लिक केजिए All option select करेए, तहकि आपको मेरे new new अपके में recipes की notification मिलते जाएएंगे और यह ने बनाते हैं यह माय बनाते हम प données के लिए आकी पहिं जब सेट कर्छेब बनाषड़ कोजिए मैंने तावे पर पावे बनाया इसा ही आपको पीजा बनाणा है आपके गर पैंए तो अपर बना सकते हो मैंने टू सिम्ला मिर्शी फाइनली चॉप किया है और अभी हम इसके सबजी बनाएंगे गड़ाई में तेल एड़ करिये और इसमें थोड़ी राई डालना है इसके बाद इसमें पैस डालिये और पैस अच्छे से रोस्ट होने के बाद इसमें हल्टी पाउडर, रेड़ चिली पाउडर, करम मसाला, धनिया पाउडर अड़ करिये आपके सिसाब से खाना पसंद करते हैं मैंने काफी तीखा पसंद करती हूँ इसलिए मैंने काफी तीखी सबजी मैं बनाने वाली हूँ तो मैं रेड़ चिली पाउडर का ज्यादा यूज़ करने वाली हूँ और पैस को अच्छे से रोस्ट करिए फिर इसके बाद इसमें टर्मरिक पाउडर सब एड़ करिए अब इसमें मैंने रेट चिली पॉर्टर टर्मरिक एड़ करी है अच्छे से इसे रोस्ट करिए और इसमें सिम्ला में जो हमने फाइनली चॉप की है वो डालिए हम पीजा के ऊपर के सबजी बना के रेड़ी कर रहे है आप डिरेक्ली मोटे मोटे ओनियन के विसेस या फिर सिम्ला मिर्चे के विसेस भी से पीजा पर डाल सकते हो लेकिन अगर सबची बना के डालते हो तो उसका अलग से टेस्ट आता है और वो काफी अच्छा लगता है अभी इस इम्ला मिर्चे को थोड़े देर के लिए पकने के लिए रख दीजे इसमें थोड़ा नमक धनिया पाउडर आड़ करिए गरम मसले आड़ करिए और थोड़ा सा और बखने के लिए रख दीजे अभी तब तक हम पिज्जा का टॉप इंड रेड़ी करेंगे मैंने पिज्जा वेस अल्रेडी बना के रख दिये है आप भी पिज्जा वेस घर में बना सकते हो मैंने मेरे ये वीडियो के डिस्रिप्शन बॉक्स में पिज्जा वेस बनाने की रेसिपी भी अपलोड की है ये पिज्जा वेस मैंने घर में ही बनाया है ऐसा ही आप घर में बना सकते हो पिज्जा वेस और जो पिज़ा का top in रहता है यानि पिज़ा sauce ये भी homemade है इसकी भी recipe मैं description box में upload कर रही हूँ ये सब homemade ही चीज़े हैं दोस्तों और ये चीज़ सो देख रहे हैं आप ये भी मैंने घर में ही बनाया है homemade चीज़ है अभी हम pizza का top in बनायेंगे जो pizza के side अच्छे से cook हो गई है उसके उपर हम pizza का sauce लगाएंगे और जो pizza के side अच्छे से पकी हुई नहीं रहती वह हम gas पे रखेंगे अभी sauce अच्छे से लगा लिया है हमने हमारे सबजी भी बन के रड़ी है आप यह वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सभी रेसिपी की लिंग देख सकते हैं मैं इसमें पिज़ा बेस होमेड चीज और होमेड पिज़ा सॉस की रेसिपी की लिंग भी अपलोड कर रही हूं आब यह पिज़ा सॉस और सबजी डालने के बाद जो हमने चीज बना के रखा है अल्रेडी उसको गरेट किया है मैंने अच्छे से उसको हम चीज और से डालेंगे मैंने पैन को गरम होने के लिए रखा है और उसके यो अंदर एक प्लेट उल्टी डाली है हमें डायरेक्ली पिज़ा को रोस्ट नहीं करना है ने तो पिज़ा का जो नीचे वाला हिस्सा है वो एकदम से रोस्ट होके थोड़ा जल भी सकता है और हमें थोड़ा सॉफ्ट पिज़ा चाहिए इसलिए मैंने नीचे एक प्लेट रखे है पैन के उपर और उसके उपर ये विज़ा के प्लेट रखेंगे और इसे चीज मेल्ट होने तक कवर करना है याद रखी है हमारा विज़ा का बेस भी लगवब थोड़ा पका हुआ ही है और सबजी भी पकी है इसलिए हमें इसे सिर्फ चीज मेल्ट होने तक ही हमें रोस्ट करना है जादा रोस्ट नहीं करना चीज मेल्ट हो रहा है थोड़ा थोड़ा और थोड़े देर के लिए हम इसे कवर करेंगे अभी चीज काफी तरह से मेल्ट हो गया है हमारा पिज़ा एकदम घर में बनके रेडी है ये पिज़ा हमने जो बनाया है इसमें पिज़ा बेस चीज चीज पिज़ा सॉस सब घर में ही बनाया है तो हूममेड पिज़ा ओन तवा ओन पैन आप एंजोई करिए मेरे साथ और कनेक्टेड रही है मेरे चैनल से जिसका नाम है म्रॉंस नियो रेसिपी कीचन थेंक यू फ्रेंड्स एंड बाइ बाइ